दोस्तो स्वागत आप सभी का आपकी ही अपने यूट्यूब चैनल किरुष्णा फैंटेसी में और आज हम बात करेंगे पॉंडी चेरी टीटन मैच के बारे में जो कि यहां से खेला जाएगा एंजल्स फूमेन वसर प्रिंसेस फूमेन के बीच दोस्तो यह मैच आपके इंवेश्मेंट के लिए काफी अच्छा होने वाला है क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रम प्लेयर होने वाले जिनका सेलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन भी करवा देंगे कौनसे वो प्लेयर होने वाले साथ ही साथ में कौनसा बैट्समन का बैटिंग करेगा कौनसा बॉलर का बॉलिंग करेगा सारा मैं आपको इस वीडियो में डीटेल की साथ बता हुआ तो वीडियो को एंटेक जरू देखिएगा दोस्तो अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है क्योशना फेंटेसी आप देख सकते हो दोस्तो इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी टीम के बारे में तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट जो भी भाई नय है हमारी यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए तो यार यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजेगा साथी साथ में अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं करा है तो इस वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा क्योंकि यार एक वीडियो बनाने के लिए काफी जादा महेनत करनी परती अगर आप इस वीडियो को like करोगे चैनल को subscribe करोगे तो मुझे भी support मिलेगा motivation मिलेगा तो उमेद करता हूँ अब तक आपने इस वीडियो को like कर दिया होगा और channel को subscribe भी कर दिया होगा दोस्तो बात करें हमारे team के बारे में तो विकेट कीपर में सबसे पहले आपकी पास JJ का option होने वाला है अगर हम इनके betting order के बारे में बात करें किस नमबर पर आपको betting करते वे नजर आने वाली दोस्तो या फिर यहाँ पर भी रागविका का भी option होने वाला है दोनों ही जो यहाँ पर middle order आपको समालते वे नजर आने वाली इस चीज़ का आपको ध्यान में रखते वे चलना है दोस्तो लेकिन जो JJ है न वो थोड़ा सा यहाँ पर उपर बैटिंग करते वे आपको नजर आजेगी रागविका से हाला कि recent कि अगर मैं यहाँ पर JJ के चार मैचस के बारे में बात करूँ कि कि इस टाइप का चार मैचस में performance राए तो सिर्फ 22 निनोंने करे और इतना ही performance रागविका का राए तो मैं तो सज़ेश्ट करूँगा जिसकी टीम पहले बैटिंग करे आप उसको अपनी टीम में रखी फिलाल मैं जेजो को लेके चल रहा हूँ लेकिन एंजल्स अगर पहले बैटिंग करेगी तो मैं रागविका के साथ जाना पसंद करूँगा दोस्तो बैटिंग में एस पांडे का आपके पास ओप्षिन होने वाला है जो कि नमबर तीन के आसपास आपको इस मैच में बैटिंग करते वे नजर आजेगी आप इनको आसानी से अपनी टीम में रख सकते हूँ रीचन के परफॉमेंस के बारे में बात करे एक 3 रन इनों ने करे थे दूस्तो 33 रन इनों ने करे 88 रन की भी एक очी इनिंग से इनों ने खेली थे 16 रन इनों ने करे और T10 में अभी परफॉमेंस अच्छा रहा है आप इनको अपनी टीम में लेके चल सकते हो आपके लिए जो है ये गेम चेंजर बन सकती है दूस्तों और साथ ही साथ में ये बॉलिंग भी करवा ले थी लाश विन में शानदार तीन विकेट भी इन्होंने बॉलिंग से निकाल ले थे इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ कार्थिकन एक और आपके पास अच्छी ऑप्षिन होने वाली जो कि ओपन करते विन जर आएगी लाश मैच के बारे में बात करूँ 38 रन करे और उससे पहले डॉमेश्टिक वगेरा खेले थे अहाँ पे भी अच्छा पर्फोर्मेंस कर रही थी आप इनको अपनी टीम में रख सकते हो हो सकता है बॉलिंग भी करवाते विए आपको नजर आ जाए दूस्तो इनके अलावा यहाँ पे मैटरी का आपके पास ऑप्षिन है नमबर तीन पे बैटिंग करते विए नजर आएगी लाश्मन में 5 चन पे आउट हो गई थी उससे पहले एक मैट ठीक ठा गया था फिर डॉमेश्टिक वगेरा में बात करे तो 23 रन इनोंने करे 52 रन करे तो रन करके दे सकती है दोस्तो इस चीज को आपको ध्यान में रखते वे चलना है एस मिश्रा आपके लिए इंपोर्टेंटे ओपन करेगी लाश्मन में शांदा 20 रन की एक अच्छी इनिंग सिनोंने खेली थी उससे पहले भी डॉमेस्टिक वगेरा में अच्छा करा इनको मैं जरूर अपनी टीम में लेके चलना चाहूंगा दोस्तो बाकि यहां से अगर किसी और के बारे में बात करे तो देखो कोई खास ओप्शन नहीं जो आपको टॉप ओडर में खेलते वे नजर आए तो इस चीज को आपको ध्यान में रखते वे चलना है जो टॉप ओडर में खेलेगा उनको हम रख सकते यहां से मैधरी को मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ एक चीज और बता देता हूँ यह आपको जो है बॉलिंग भी करवाते वे इस मैच में शाय नजर आजे दो वर त तो कैप्टन सी के लिए एक मस्ट भी क्या आप इनको अपनी टीम में लेके चल सकते हो वही आर माने के बारे में बात करें बॉलिंग भी करवाते वे आपको नजर आने वाली मिडल ओर भी समालते वे नजर आईगी और स्पिन बॉलिंग करवाईगी तो विकेट निकाल के दे सकती लाश्मिन में भी एक विकेट निकाल ली थी उससे पहले डॉमेस्टिक वगेरा में अच्छा परफोर्मेंस रहा था दोस्तो जी नायक के बारे में बात करें लाश्मिन में कोई विकेट नहीं निकाल पाई ये बॉलिंग भी करवा लेती है और बेटिंग जो है ओ विकेट नहीं निकाला था दोस्तो और डॉमेस्टिक वगेरा जो रीसेंट के खेले उन सभी में सिंगल सिंगल विकेट के आसपास निकाल कर आ रही है अच्छी बात ये है कि देखो इस्पिन बॉलिंग करवाईगी तो विकेट आपको निकाल के दे सकती है अनील लोनकर के बारे में बात करें लाश विकेट नहीं निकाला था उससे पहले वाले मैच में भी विकेट निकाला अच्छा परफॉमेंस रहा है प्लस बैटिंग भी कर लेती है तो आप इनको भी लेके चल सकती हो बाकि यहां से कोई खास ओप्शन तो है नहीं जिनको आप स्मॉल बी का आपके पास ओप्शन होने वाला है थोड़ी सी रिस्की प्लेयर बन जाती है दोस्तो आप ट्राइ कर सकते हो अगर इनकी टीम पहले बालिंग करती है इनके अलावा अगर हम किसी और के बारे में बात करें तो यहां पे भी धनिया का आपके पास ओप्शन होने वाला ह कैप्टन और वोईस कैप्टन निगम मेरी यहां से कैप्टन रहेगी नायक मेरी वोईस कैप्टन रहेगी इनके अलावत जिनको आप कर सकते हैं दोस्तों कार्तिकेन एक अच्छा उप्षिन बन सकता है मैं तरी एक अच्छा उप्षिन बन सकता है इनको आप ट्राय जरूर कर के चलिएगा फिलाली हमारी टीम का प्रिवियू आप देख सकते हो आप इस टीम के साथ कॉंटेश जोइन कर लिजेगा फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिल जाएगी लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स रो डिस्क्रिशन में दिया वाए तो जोइन कर लिजेगा टेल लाइक करना दोस्तों चैनल को सब्सक्रिशन जरूर कर दीजेगा यार